नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। हरियाणा में खनन माफिया ने एक पुलिस उपाधीक्षक को दिन दहाड़े कुचलकर मार दिया, जिससे राज्य की राजनीति गर्मा गई है। साथ ही यह भी सवाल उठा है कि पुलिस जब सुरक्षित नहीं है तो आम जनता का क्या होगा। हम आपको बता दें कि हरियाणा के नूंह जिले में अवैध पत्थर खनन की जांच कर रहे एक DSP को एक डंपर Truck ने उस समय कुचल दिया जब उन्होंने चालक को रुकने का इशारा किया। बताया जा रहा है कि कुचले जाने से डीएसपी सुरेंद्र सिंह की घटनास्थल पर ही मृत्यु हो गई। अधिकारियों ने बताया है कि तावड़ू के डीएसपी सुरेंद्र सिंह ने दस्तावेजों की जांच के लिए एक डंपर Truck को रुकने का इशारा किया था, लेकिन चालक ने रफ्तार बढ़ाते हुए उन्हें Truck से कुचल दिया। अधिकारियों के मुताबिक DSP के चालक और सुरक्षाकर्मी ने सड़क के किनारे कूदकर अपनी जान बचाई, लेकिन सुरेंद्र सिंह Truck की चपेट में आ गए। उन्होंने बताया कि सुरेंद्र सिंह को फौरन पास के एक अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। इस घटना के बाद Truck ड्राइवर फरार हो गया, जिसकी तलाश में पुलिस बल को लगाया गया है। उधर मुख्यमंत्री manohar lal khattar ने कहा है कि तावड़ू के डीएसपी सुरेंद्र सिंह जी की हत्या के मामले में कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने के आदेश दे दिए गए हैं। उन्होंने कहा, एक भी दोषी को बख्शा नहीं जाएगा। उन्होंने कहा कि शोकाकुल परिजनों के साथ मेरी गहरी संवेदनाएं हैं, ईश्वर दिवंगत आत्मा को अपने श्री चरणों में स्थान दें। उन्होंने कहा है कि डीएसपी सुरेंद्र सिंह को शहीद का दर्जा दिया जाएगा और उनके परिवार को एक करोड़ रुपए दिए जाएंगे। मुख्यमंत्री ने सुरेंद्र सिंह के परिवार से एक सदस्य को सरकारी नौकरी देने का ऐलान भी किया है। मुख्यमंत्री ने इस मामले में स्थानीय जिलाधिकारी और पुलिस अधिकारियों से बात कर घटना की पूरी जानकारी भी ली। उधर राज्य के गृहमंत्री anil vij ने भी कहा है कि इस मामले में सख्त कार्रवाई के आदेश जारी कर दिए गए हैं।
बिल्कुल सख्त कार्रवाई करने के मैंने आदेश जारी कर दिए हैं, चाहे जितनी भी पुलिस लगानी पड़े, जितनी भी फोर्स बुलानी पड़े, आसपास के जिलों की बुलानी पड़े, हम पूरी कार्रवाई करेंगे और किसी को भी हम बख्शेंगे नहीं।
वहीं इस मामले ने राजनीतिक तूल भी पकड़ लिया है। पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा है कि हरियाणा में विधायक और पुलिस ही सुरक्षित नहीं है तो आम जनता कैसे सुरक्षित रहेगी। उन्होंने कहा कि प्रदेश में सरकार नाम की चीज नहीं बची है और कानून व्यवस्था चरमरा चुकी है तथा लोगों का सरकार से विश्वास उठ गया है। वहीं कांग्रेस के राज्यसभा सांसद दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने भी राज्य सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि बीजेपी जेजेपी सरकार के संरक्षण में फल फूल रहे खनन माफिया ने एक और जान ले ली है। उन्होंने कहा कि डीएसपी सुरेंद्र बिश्नोई की हत्या बताती है कि प्रदेश में बदमाश माफिया का राज स्थापित हो चुका है। दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि इस जंगल राज में न जनता सुरक्षित है, न विधायक और न ही पुलिस खुद। उन्होंने कहा कि सरकार माफिया और बदमाशों को संरक्षण देना बंद करे। इस बीच हरियाणा पुलिस के अधिकारियों ने कहा है कि डीएसपी सुरेंद्र सिंह एक सूचना मिलने के बाद यहां औचक दौरे पर आए थे। उन्होंने बताया कि घटनास्थल पर कोई हथियार नहीं मिला है और उन्हें कुचल कर ही मारा गया है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।